हलो के माइ डिवाइन सौल फैमिली एक अर्जेंड चैनल मैसेज है जो मुझे डिवाइन से रिसिव हुआ जैसे मैं ने कहा था कि मैं तभी आपसे बात कर सकती हूँ या आपसे कॉन्टेक्ट कर सकती हूँ जब डिवाइन का परमिशन हो तो डिवाइन ने मुझे एक पर्मिशन तो दिया है कि जो जो मेरे वीडियोज पॉलो करके इनर वर्क बहुत सिरियसली कर रहे हैं, मैं उनसे एक ग्रूप मेटिंग करूँ, वो भी नाइन नाइन पोर्टल से पहले, तो मुझे इस बात का पता तब चलेगा, जब नाइन नाइन पोर्टल से पहले, मैं आप सब को बोलूँगी, अपना अनुभव शेयर कीजिए, कमेंड्स पर, और आप कौन से स्टेज में पहुँचे हो, आपका क्या सिच्वेशन है, सिर्फ उनी लोगों के लिए, जो मेरे इनर वर्क सिरियसली फॉलो कर रहे हैं, ठीक है, विकास मुझे तो डारेक्टली पता नहीं है, तो आप सब अपना अनुभव बताना, मैं अपने वीडियो में बता दूंगी, और फिर मैं उनमें से सिलेक्ट करूंगी, किन-किन के साथ मुझे मिटिंग करना है, जूम मिट मिटिंग रखेंगे, जी विल्कुल फ्री रहेगा मिटिंग भी, और हम आपके साथ कॉस्चन एंसर्स, अनुभव और नेक्स टेप कैसे जाना है, वो बात करेंगे, तो आप अपना अनुभव ज़रूर शेयर करना, मैं कॉवर करने की कोशिश करूंगी, ऐसा नहीं है, कि क साथ से आप से कॉंटेक्ट करूंगी, या मैं इमेल आइडी दे के आप से कनेक्ट करूंगी, और यह मिटिंग बिल्कुल फ्री रहेगा, हेलो दोस्तों, अच्छा टुमॉरो एट एट पोर्टल, तो हो सके, तो एक्साक्ली, मैं एक वेदिक चांटिंग गणवती जी के मं दे दूंगी, वो एक्साक्ली, आट बजने से आट मिनिट पहले अउन कर देना, वो चांट भी है न, 8.33 कली है, तो आट बजने से आट मिनिट पहले उससे स्टार्ट करना, एक्साक्ली, 8.33 सेकंड्स में वो स्टॉप हो जाएंगे, उसके बाद, आफर्मेशन करना, शर्वमंगला मंगले, शीवे शरवार्थ सादी के, शरण्ये त्रंबके गौरी, नारायनी नमस्तुते ठीक है? आट बार जब कर लेना गाहित्र मंत्र जब कर लेना? ठीक है? गाहित्र मंत्र आते होंगे अम गूर भुवश्ट्वाहा तस्वितूर वरिन्यम वर्गोदे वसदे महें तियो यो ना प्रचोदया यह आट बार जब कर लेना उसके बाद जो जो मांगना है आट बच कर आट मिनिट तक में मांग लेना तो फर्स्ट क्या करेंगे गनफती जी का वेदिक चैंटिंग मंत्र जो मैं नीचे डेस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दूँगी वो चला देना एक्जाक्ली आट बचने से पहले मतलब आट बचने से आट मिनिट पहले वो एक्जाक्ली उसी टाइम पर चलाना सुबह शाम दोनों टाइम कर दीचिए ठीक है उसके बाद वो एट थर्टी सेकेंड तक होगा उसके बाद आप एफर्मेशन कीजिए जो मांगना है फटा फट मांग लीचिए और उसके बाद सर्वमंगला मंगले शीवा शर्वार्द साधी के आठ बार जॉप कीजिए और गायत्री मंत्र का चांटिंग कीजिए सारे ब्लॉकेज़ दूर होने का और एनर्जी रिसिफ करने का जस्ट मुझे गणपती भाई ने यही मैसेज दिया तो आप सबको मैं यह बता दिया आपके 88 पोर्टल बहुत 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 खुबसूरत हो तैंक यू सो मच और जो भी मैंने लिंक दिया या देती जा रही हो आप उसी को फॉलो करना हो सकता है उससे बहुत सारे अच्छे भी हो लेकिन इसमें क्या है न अलफा स्टेट बीटा थीटा गामा होता है न तो उसके होती थी तो बस यही करना और सिरियूसली फॉलो करना और जो हमारे मेटिंग्स होंगे जूम में उसमें हम क्या करेंगे मैं भी आप सबको कुशन एंसर पूछोंगी ठीक है जो सेलेक्टेड होंगे तो अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए जो जो मैं मैसेज देते जा रहे ह है उसे अच्छे से सिखिए समझिए ठीक है चाहे तो तिन तिन चार चार बार सुनिए एक्टम दिमाग में बिठा लेजिए जो जो सॉंग्स के मैं लिंक दे रहे हूं उससे पहले फॉलो के जिए बाकी नेक्स्ट क्या करना है नाइन नाइन पोटल के पहले तो मैं अवश आप्रियोस ओशाइच